36 गड़ के जित्ते भी स्टूडेंट है जिन्होंने 25 सितंबर को आज रविवार को जो है CGPSC प्यून का भृत्य का एक्जाम जो है दिया है इन क्यानवे पोश्ट के लिए और केटिग्री वाईस आप लोगों को मैं कट अब बताऊंगा कि जनरल केटिग्री वाली स्टूडेंट के कितने नंबर में सेलेक्शन होगा और आपका जो है कितना अंक आ रहा है और वह भी चुछे मैं आपको बताऊंगा यदि कटाऊंगा आपका अंक आता है तो आपका सेलेक्शन घो जाएगा और आपको जॉब मिल जाएगा क्योंकि यह जो है गवर्मेंट जॉब और कुट्टाइं की बात करें तो क्वेस्टन जो है उतना ही अच्ड़ पकुपति यह जो है इस तो कुट ओने वाला है तो यादि आप जेव् outward पश्ची में पुण regimes भरती परीक्छा में में 500 प्रुषण जो है पूचे गहे थे तो एंति है जर्रीन डिग्री डिग्री वाले इस्टूडेंट है तो 125 नंबर में सेलेश्चन हो गां जेट है और ग्रिक्री डिग्री में 125 नंबर के बीच में भी अंक आता है फिर भी सेलेक्शन जो है हो जाएगा तो जनरल के डिग्री वाले स्टूडेंट को 125 नंबर लाना होगा और आपको जो है गवर्मेंट जॉप मिल जाएगा क्योंकि आप लोगों ने देखा ही है कि सीजी पेसी प्यून भरती परिक्षा में जो है आप and है इंजिनियरिंगस्ड आटम वाले हैं बड़े बड़े प्रोफेशनल कोर से हो चाहे है न Corinthe है को अभी स्टूडेंट निसमें आवेधन किया ता और इसके लिए एलिजिब्लिटी क्राइटरियों कि आपके 8 ती mm पास्ता लेकिन हो लोगों ने इसमें है आपनाब के लिए तो यदि आपका जो है डेड़ सौ में से डेड़ सौ अंकों में यदि 125 जर्राल का ओभी सी के 115 एसी के 110 और एश्टी का जो है सव से 105 नमबर आता है तो निस्चित तोर पर आपका सेलेक्शन हो जाएगा और आप जो है जिसमें आपको सभी चीजे काम करना पड़ेगे यह मंतराला का चप्रासी का है प्यून का है तो इसमें आपको बहुत ही अच्छा सेलेरी मिलेगा देखे आभी के डेट में जो है कोई भी गॉवर्मेंट जोटा है या बड़ा नहीं होता है उसके वैल्यू है अलग होता है अ 10,000 रुप्या ही मिलता है फिर भी किसको वैल्यू देंके सबसे जदा बोग को पता है जो गवर्मेंट जोब कर रहें ना जिनको 10,000 जोड़ें को वैल्यू दिया जाता है वजए जो 25,000 salary हर महीने कमाता है जो प्राइवेट सेक्टर में भी कमाता है और बहुत अच्छे से महनत करके पैसा कमाता है लेकिन उनको उतने value नहीं मिलता है जितने की government job को मिलता है तो इसलिए यदि आपको अप्यून चपरासी में भी selection हो जाता है फिर भी बहुत अच्छा है बात करें cgpc प्यून और इसके लिए जो रिजल्ट जो है कब तक जारी हो सकता है तो आपको रिजल्ट बारे में बताना चाहता हूं तो इसके रिजल्ट आने में लगभग आपको जो है 30 से 35 दिनों को समय लग जागा यानि कि ए रिजल्ट आमको जो है नम्मर महीने के ज और इंक ऐड़ पोस्ट लगे लग भग 2,25 रारी स्टुडेंट ने जो है इसमें आवेदन कियाँ फांफ फिलव किया कभी भी जो है सीजी पेसी के द्वारा प्यूंच अपरासी का बढ़ती नहीं लिया गया तो इतना ही जो है कट अप जाने वाला और 36 गण में जो है बहुत ही अच्छा नियू नियू गवर्मेंट जो वेकेंसे सांप लोगों को देखने को मिलेगा चाहे वह साकारिता विभा मीति प्रबन्धक और ido до 300genommen के यहें बताना चाहता हूं कि बहुंत को समीधि प्रबंधक और शुपरवाइजर के को से शुपरवाइजर कोरारन को जिसम says यही प्रबंध़ के साथ्रा सोपोस्ट न संब्सा कर बोश्ट अर्ध को तो उसके लिए भी आने वाले की प्रिपेशन किजी और हार मत मानी अभी देख सीजी देखेए अठारह सी तंबर को जए सीजी टेर्ट कभी एक्जाम सुआ अब सीजी टेट में जिनका सेलेक्शन हुआ उनके लिए तो अच्छी बाता जिनका सेलेक्शन नहीं हुआ और तो फिर भी आप जो है सीटेट कि मु जब कम के जड़ेंगर किर मेरे किसमत पर किसमत में आप जो है बिल्कुल ही मत सोचे़ कि आपके किसमت में नहीं है तो आपको नहीं मेराżenie को स democratic सभिष्वाइब वाज यह और किसमत में लेकी आप जादी बार बार आप असफल हो रहे हैं तो आपको काड़ा होना फिर से उठना है और फिर वही जो जो नों सी आपको महनत करना है हाड़ वाक करना है अपना हंडल प्रसिश्रंड देनैं तब जाकर एक्षाम जो है क्वालिफाइक होता है ऐह आप से सोचेंगे कि एक यह उसक्राण में महनत करूंगा तो प्यूंच अपरासी भरती परिक्षा में जनरल के डिग्रिवाले स्टुडेंट का 125 नमबर में OBC के 115, SC के 110 और HD का 100-105 नमबर में सेलेक्शन हो जाएगा तो यही कटप जो है जाने वाला है कटप इससे हाई नहीं जाएगा इतना ही कटप जो है देखने को मिलेगा और आप जो है अपने सभी डाक्योमेंट जो है डिवी सी जब डाक्योमेंट वेरिफिकेशन होता है दस्तावज परिक्षन सभी डाक्योमेंट आप अपना रेडी सकते हैं तो प्लेस आगर वीडियो साप लोगों को अच्छा लगा हो जो भी जानकारी मैंने आप सभी को बताया सभी जानकारी आप लोगों को अगर पसंद आए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं प्लीस वीडियो को लाइक कर लीजिए चैनल पर नहीं तो को सब्सक्राइब कर दीजिए साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी आउन करके रख लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो से जानकारी जो है सबसे पहले मिल सेगे तो प्लीस आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को ज्यादा ज्यादा लोगों तक जो है शेयर कीजिए बाकि स्टुडेंट को भी वीडियो को सेयर कीजिए ताकि उन्हें भी अच्छे सी जानकारी जो है मिल सेगे और प्लीस आप लोगों के लिए मैं इतने महनस से वीडियो बनाता हूं हर दिन यू निव वीडियो से लेका रहता हूं तो प्लीस आप लोगों मुझे सपोर्ट कीजिए आप लोगों के सपोर्ट के बहुत ज्यादा जयो रहत है प्लीस सबिस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए कोई भी डाउट सो तो कमेंट अवा सकीजिए ताकि मैं आप लोगों के कमेंट का जवाब जो है देशक हूं सुथाइंक्यू आम सभी का सब्सक्राइब कीजिए अगले वीडियो में